Welcome student, तो आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल juniorguide पे। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे क्लास ट्वेल्थ का मॉडल सेट जो jac board के द्वारा रिलीज़ किया गया है, उसका क्वेश्चन नंबर 40 और 41, ठीक है, ये मेरा रह गया था, ये हम लोग देखने वाले हैं bhugol का, geography का, ठीक। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और हाँ, दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं क्वेश्चन इकतालीस, चालीस। चलिए 40 क्वेश्चन ये है कि वर्षा जल संग्रहण किसे कहते हैं, वर्षा जल संग्रहण के आर्थिक व सामाजिक मूल्यों का विश्लेषण करने के लिए कहा जा रहा है। चलिए हम लोग आंसर के ऊपर चलते हैं, ठीक है। आंसर है कि वर्षा को, वर्षा सॉरी माफ़ कीजिएगा, वर्षा के जल को इकट्ठा करने को जल संग्रहण कहते हैं। मतलब जो वर्षा बारिश होती है उस जल को इकट्ठा करना, उसी को हम लोग जल संग्रहण कहते हैं, ठीक है। इसके आर्थिक व सामाजिक लाभ निम्न है, इसके आर्थिक और सामाजिक लाभ निम्नलिखित हैं। चलिए जो लाभ है उसको हम लोग देखते हैं कि पहला है कि इसे साफ करके स्थानीय लोगों को पानी पीने की आवश्यकता को पूरा किया जा सकता है। अगर पानी जमावार रखेंगे, जमा रहेगा तो इसे साफ करके पीने योग्य बना हम लोग सकते हैं, प्रयोग में ला सकते हैं, ठीक है। दूसरा है कि इस पानी को वर्षा के कम होने या ना होने के समय खेतों की सिंचाई करने के लिए भी प्रयोग में लाया जा सकता है। जैसे में होता है कि कभी बारिश नहीं होती है, बारिश अगर नहीं होगी तो क्या होगा कि इसका प्रयोग जो है आप सिंचाई के लिए कर सकते हैं, या कम बारिश हुई तो। फिर पॉइंट नंबर 3 है कि इस पानी का एक लाभ यह भी होता है कि धरातल के नीचे पानी का स्तर ऊंचा रहता है, जिससे कुएं और नल कूपों द्वारा पानी बाहर निकाल कर प्रयोग में लाया जा सकता है। अगर बारिश, जैसे में देखिए कि अगर वर्षा जल को हम लोग संग्रहण किए हैं, जमा रखे हैं, तो क्या होता है कि भौम जल स्तर ऊपर उठा हुआ रहता है, ठीक है। जब भौम जल स्तर ऊपर रहता है तो उससे क्या करते हैं कि हम लोग उसको नल के माध्यम से, चापा नल के माध्यम से, कुएं में, कुएं से पाइप लगाकर मोटर, मोटर इत्यादि का प्रयोग करके उसको हम लोग, अ, निक-, प्रयोग में ला सकते हैं, निकाल कर बाहर कर सकते हैं उसको, ठीक है। तो पॉइंट नंबर फ-, 4 जो है उसको हम लोग देखते हैं। पॉइंट नंबर 4 है कि इस ढंग से जल संग्रहण के परिणाम स्वरूप शहरों में गंदे जल की निकास व्यवस्था पर भी इतना बोझ नहीं पड़ सकता है, ठीक है। तो चलिए फिर आगे हम लोग देखते हैं कि जब वर्षा जल संग्रहण के इतने लाभ हैं तो लोगों को, विशेषकर ग्रामीण लोगों को इससे पूरा पूरा लाभ उठाना चाहिए। जिस तरह से देखिए वर्षा जल संग्रहण से जो लाभ हम लोग को मिला है, आर्थिक लाभ और सामाजिक लाभ, इसमें से ग्रामीण लोगों को इसका पूरा फायदा उठाना चाहिए। एक अनुमान के अन-, अनुसार हमारा एक साधारण गांव कोई 40 हेक्टेयर भूमि पर एक हमारा गांव है जो साधारण गांव है, 40 हेक्टेयर भूमि पर वो क्या है, 3.75 बिलियन लीटर पानी को एकत्रित कर सकता है। मतलब कि जी हाँ, 3.75 बिलियन लीटर इतना पानी को एकत्रित कर सकता है एक साधारण गांव, जिसकी गांव की जो है 340 हेक्टेयर की भूमि हो। और, और सूखे की स्थिति को दुर्भा या मतलब कि दुर्भाग्यपूर्ण से स्थिति से इसे बचाया जा सकता है। अगर मतलब कि खेत जो है कि खेतों में सुखाड़ आ जाता है, सूख हो जाता है, सूख जाता है, तो क्या होगा कि उनको हम लोग दूर कर सकते हैं। ठीक है, ये था आपका क्वेश्चन नंबर 40। इसका हल तो समझ में आ ही गया होगा। तो चलिए अब हम लोग 41 की ओर बढ़ते हैं। 41 क्वेश्चन है कि भारत में जल विद्युत पर निबंध लिखें। अब आपको एक निबंध लिखना है, ठीक है। आप इसको जिस तरह से लिखना चाहेंगे, सजा के, मरोड़ के, और फिर अच्छे अच्छे तरीके से खूबसूरत अक्षरों में भी आप इसको प्रयोग ला सकते हैं। हम इसको लिखने का प्रयास किए, कुछ अंश लिख दे रहे हैं जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप कैसे लिखा जाए और क्या क्या वर्ड उसमें हम लोग जोड़ें। आप इसमें से प्रस्तावना लिख सकते हैं, लाभ हानि वगैरह वगैरह चीज़ इसमें आप लोग जोड़ सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि जब विद्युत ऊर्जा का असमाप्य स्रोतों, स्रोत है जिसका उपयोग कृषि क्षेत्र, उद्योग व घरेलू सेक्टर में विभिन्न उपकरणों व मशीनों, मिशनों, मशीनों का को चलाने के लिए किया जाता है। देखिए विद्युत ऊर्जा, देखिए सबसे पहले समझिए कि विद्युत ऊर्जा है क्या। विद्युत ऊर्जा खास करके अभी हमारे क्षेत्र में या हमारे देश में हर फील्ड में ये काम किया जा रहा है, जिसमें से है कि आपका कृषि क्षेत्र में भी इसका प्रयोग किया जा रहा है, आपका घरेलू सेक्टर में भी इसका प्रयोग किया जा रहा है, या फिर उद्योगों में से अलग-अलग बड़े-बड़े मशीनों को चलाने में भी प्रयोग किया जा रहा है। विद्युत कई अन्य स्रोतों से उत्पन्न की जाती है। जो विद्युत है कई अन्य स्रोतों से उत्पन्न किया, बहुत प्रकार के स्रोत है उसका उत्पन्न करने के, किंतु जल विद्युत इन में इन सब में महत्वपूर्ण स्रोत है। लेकिन जो जल विद्युत है ये जो स्रोत और स्रोत है उनसे सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि देखिए यहाँ पे भारत में जल विद्युत उत्पादन के लिए आवश्यक दशाएं इसके अनुकूल है। देखिए भारत में जो विद्युत उत्पादन है वो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के अनुकूल है, क्योंकि यहाँ पे अधिक मात्रा में नदियाँ हैं, समुद्र है, या फिर आप कह सकते हैं खाड़ियाँ है, और जल स्रोत अधिक है। ठीक है, फिर यहाँ पे कह सकते हैं हिमालय से निकलने वाली नदियों पर अनेक झरने। देखिए जो हिमालय से नदियाँ निकलती है, अभी आपको कहे थे ना कि इसके अनुकूल है। देखिए हिमालय से जो नदियाँ निकलती है वो अनेक झरने हैं, ठीक है, बड़े-बड़े जलप्रपात हैं मौजूद है, ठीक है, जहाँ विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्राकृतिक दशाएं मौजूद है, जहाँ पे हम लोग विद्युत उत्पन्न कर सकते हैं, हाइड्रो पावर प्रयोग में ला सकते हैं, ठीक है। फिर चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि दक्षिण भारत की नदियां भी अपने प्रवाह के पठारीय भागों में ऐसी ही अनुकूल परिस्थितियां प्रदान करती है, जैसे में कि ये दक्षिण भारत में भी नदियां का जो पठार है वो भी विद्युत उत्पन्न करने जो है विद्युत उत्पन्न कर सकते हैं, उस प्रकार की स्थिति वहाँ पे भी है, अनुकूल है, ठीक है। ये जो है इसका देखिए, और हाँ, जहाँ बांध बनाकर विद्युत ऊर्जा उत्पन्न किया जा सकता है और उसको हम लोग बांध बनाकर विद्युत ऊर्जा का उत्पन्न कर सकते हैं। इसके देखिए, इसके उपयोग से लाभ भी है, हानि भी है। कुछ भी आप जो आप लाभ जान रहे हैं लाभ लिखिए, हानि जान रहे हैं हानि लिखिए, दोनों भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो देखिए इनसे अनेक लाभ हो सकता है। देखिए इनके पर्यावरण से हमारा पर्यावरण को दूषित नहीं होता है, इनके उपयोग, सॉरी माफ़ कीजिएगा, इनके उपयोग से हमारा जो पर्यावरण है वो दूषित नहीं होता है। जैसे में अगर हम लोग पेट्रोलियम पदार्थ का प्रयोग करते हैं तो उससे निकलने वाला धुआं हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करता है, लेकिन ये हाइड्रो पावर को अगर हम लोग यूज करते हैं तो इससे ना धुआं निकलता है ना वो कुछ निकलता है, जिससे हमारे पर्यावरण स्वच्छ रहेगा। और फिर है कि इससे लोगों के हित में लाया जा सकता है, ये लोगों के लिए भी उपलब्ध कराया जा सकता है। ऐसा नहीं कि ये महंगा है, ये लोग नहीं प्रयोग कर सकते हैं, गरीब लोग नहीं प्रयोग कर सकते हैं, ये सभी लोगों के लिए प्रयोग में लाया जा सकता है, ठीक है। ये लाभ हो गया। हानि भी लिख सकते हैं इससे कि देखिए जब ये हानि है कि जब विद्युत हम लोग उत्पन्न करेंगे तो एक सबसे पहले हम लोगों को एक बांध बनाना पड़ेगा, बांध बनाएंगे तो वहाँ के इर्द गिर्द की बस्तियाँ डूब जाएगी, ये हानि है। वहाँ के जंगल उंगल डूब जाएंगे, ये भी हानि है, ठीक है। तो और भी आप हानि इसका हानि में आप लोग ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर इकतालीस। क्वेश्चन नंबर इकतालीस का अथवा वाले क्वेश्चन को भी हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस का अथवा वाले या और वाले क्वेश्चन, ठीक है, आपका यहाँ पे है कि भारत में खनिज का संरक्षण क्यों आवश्यक है, हम उनका संरक्षण किस प्रकार कर सकते हैं। तो देखिए क्यों आवश्यक है, इसका कैसे हम लोग संरक्षण कर सकते हैं। खनिज को एक बार उपयोग करने के उपरांत दोबारा नहीं पाया जा सकता है। एक बार खनिज को हम लोग प्रयोग कर लेंगे तो दोबारा उसका बनावट हम लोग बना नहीं सकते या उसको नहीं रख सकते हैं। खनिज का दुरुपयोग किया गया तो आने वाली पीढ़ियों को दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अगर खनिज का दुरुपयोग करेंगे हम लोग, खनिज का माफ़ कीजिएगा, खनिज का दुरुपयोग अगर करेंगे तो आने वाली जो पीढ़ी है उनको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए खनिज का संरक्षण आवश्यक है, इसीलिए खनिज का संरक्षण हम लोगों के लिए आवश्यक है, ठीक है। खनिज का संरक्षण निम्न प्रकार से किया जा सकता है। तो चलिए हम लोग खनिज का संरक्षण कैसे करते हैं वो हम लोग देखते हैं। पहला है कि खनिज का उपयोग सुनियोजित ढंग से करना चाहिए। जो खनिज का उपयोग है वो सुनियोजित ढंग से, एक सोचा समझा ढंग से प्रयोग में लाना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, ये सब नहीं करना चाहिए, ठीक है। पॉइंट नंबर दो है कि खनिज को बचाने के लिए उनके खन स्थानों पर अन्य वस्तुओं के उपयोग के बारे में सोचना चाहिए। यह है कि खनिज को हम लोग कैसे बचा सकते हैं? खनिज को इस प्रकार से बचा सकते हैं कि जहाँ पे खनिज का प्रयोग हो रहा है उस जगह पे कोई दूसरा वैसा है जिसका प्रयोग हम लोग कर सकते हैं, दूसरे के बारे में सोचना चाहिए या फिर है तो उनका प्रयोग करना चाहिए। जैसे में तीसरा पॉइंट है कि जहाँ जैसा संभव हो धातुओं के चक्रीय उपयोग को बढ़ावा देना चाहिए। देखिए, जहाँ संभव हो वहाँ पे धातुओं का चक्रीय उपयोग मतलब कि पुनः प्रयोग का या फिर जो बच रहा है उनका प्रयोग का बढ़ावा देना चाहिए। जैसे लोहा का, लोहा को गलाकर लोहा बनाना चाहिए, ठीक है। फिर है सोने को गलाकर सोना बनाना चाहिए। ऐसा नहीं कि सोना को नहीं गलाकर सोना को नहीं बनाएंगे, ये सोना रहने दो, दूसरा नया सोना आएगा, नया सोना आएगा, नया सोना आएगा। अगर ये वहम या फिर ये बात अगर हमारे दिमाग में लोड है तो फिर दिक्कत हो जाएगी। चौथा पॉइंट है कि अपशिष्ट सामग्री का पुनः चक्रण या पुनः उपयोग करना चाहिए। जो भी अपशिष्ट बच जाता है उसका, उस सामग्री का पुनः चक्रण किया जाना चाहिए या फिर पुनः प्रयोग में लाना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से आप और पॉइंट को आप चाहे तो जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग देख चुके हैं कि टोटल geography जो bhugol है आपका टोटल मॉडल सेट हम लोग कवर कर दिए हैं। अगर आप चैनल पे न्यू हैं और अगर अभी तक वीडियो को आपने नहीं देखा है टोटल ये मॉडल सेट का, तो चैनल के ऊपर जाइए, वहाँ से आप टोटल वीडियो को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक आपसे हम अलविदा लेते हैं। उससे पहले अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी मदद किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिए। चलिए हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप, आपसे अलविदा लेते हैं। जय हिंद।